नमस्कार आप सभी का मेरे इस चैनल रोचक कथाएँ में पुनः स्वागत है। आज मैं आपको हरितालिका तीज व्रत के दिन कौन-कौन सी बातें नहीं करनी चाहिए या किन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए ये बताने जा रहा हूँ। हिंदू धर्म में प्रत्येक त्योहार का अपना महत्व होता है और इनमें से महिलाओं के लिए हरतालिका तीज बेहद ही खास होता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं अपने पति के अच्छे स्वास्थ्य और अखंड सौभाग्य की कामना से निर्जला व्रत करती हैं। हिंदू धर्म शास्त्रों के यह बेहद ही खास दिन है और इस दिन भगवान शिव के साथ माता पार्वती का पूजन किया जाता है। लेकिन हरतालिका तीज का व्रत करने के कुछ नियम भी होते हैं जिनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। इस दिन भूलकर भी ये चार काम नहीं करने चाहिए। हरतालिका तीज के दिन सोना वर्जित। अगर आप हरतालिका तीज का व्रत कर रही हैं तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि इस व्रत में दिन व रात में सोना वर्जित होता है। हरतालिका तीज के दिन रात भर जागकर भगवान शिव व माता पार्वती का पूजन व भजन किया जाता है। कहते हैं कि यदि व्रत करने वाली महिला इस दिन सो जाती है तो उसे अगले जन्म में अजगर का रूप मिलता है। अन्न जल ग्रहण करना निषेध। हरतालिका तीज का व्रत बेहद ही कठिन माना जाता है और इस दिन महिलाएं निर्जला व्रत करती हैं। इस व्रत में भोजन ही नहीं बल्कि फल व पानी का भी सेवन नहीं किया जाता। व्रत का पारण अगले दिन सूर्योदय के बाद होता है और तभी कुछ ग्रहण किया जाता है। इस दिन गलती से भी यदि कोई जल ग्रहण कर ले तो उसे अगला जन्म मछली का मिलता है। क्रोध पर रखें काबू। हरतालिका तीज के दिन व्रत करते समय महिलाओं को क्रोध व गुस्से पर काबू रखना चाहिए। कहते हैं कि व्रत के दिन गुस्सा होने से व्रत खंडित हो जाता है और उसका फल नहीं मिल पाता। बीच में न छोड़े व्रत। मान्यता है कि यदि कोई महिला हरितालिका तीज का व्रत शुरू कर रही है तो उसे बीच में व्रत नहीं छोड़ना चाहिए, यानी हर साल यह व्रत पूरे विधि विधान से करना चाहिए। अगर घर में सूतक भी लगा हुआ हो तो तब भी व्रत करना चाहिए, लेकिन इस दौरान पूजा घर की बजाय मंदिर में जाकर करनी चाहिए। तो दोस्तों, यह थी तीज से संबंधित एक छोटी सी जानकारी। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।